हेलो दोस्तों, मैं हूं yogesh gupta और एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे सामने खड़ी है the all new Tata Harrier facelift 2023 और वेरिएंट की बात करें तो ये आपका प्योर प्लस एस वेरिएंट है। एस का मतलब सनरूफ से होता है दोस्तों, तो आपको इस वेरिएंट में सनरूफ भी ऑफर करी जाती है। एक्स शोरूम प्राइस पड़ती है 19.69 लाख और ऑन रोड जाती है लगभग लगभग 23.50 लाख। तो आज की इस वीडियो में हम इसी वेरिएंट का कंप्लीट walkaround करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि harrier facelift में आपको प्योर एस वेरिएंट में क्या-क्या फीचर्स ऑफर किए जाते हैं। तो आपका ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रंट प्रोफाइल में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कनेक्टिंग एलईडी डीआरएल्स ऑफर किए जाते हैं from point A to point B और कुछ टर्न सिग्नल देख लीजिए, आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से ऑफर किए जाते हैं। और जब आप इस टर्न सिग्नल को बंद कर देंगे तो आपको ये एलईडी डीआरएल्स पूरे के पूरे फ्रंट में ग्लो करते हुए नजर आएंगे दोस्तों। लाइट सेटअप की बात करी जाए तो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक एलईडी प्रोजेक्टर का हेडलैम्प्स का सेटअप देखने को मिलता है। फॉग लैंप आपको यहाँ पे ऑफर नहीं किए जाते हैं। फ्रंट प्रोफाइल में देख लीजिए टाटा का लोगो देखने को मिलता है, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में फ्रंट की ग्रिल है। लोअर ग्रिल की बात करें तो वो भी आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में देखने को मिलती है। बाकी डेडिकेटेड नंबर प्लेट की आपको यहाँ पे पोजीशन देखने को मिलती है। बॉडी कलर में स्किड प्लेट है और 205 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। ये आपका सेकंड बेस वेरिएंट है, तो ऑब्वियसली आपको देखो यहाँ पे ना रडार वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। तो ये खोपचा केवल लगा रखा है, बाकी कुछ नहीं है। लेकिन अच्छी बात है कि आपको फ्रेमलेस वाइपर्स साथ ही साथ automatic rain sensing wipers offer किए जाते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे 360 डिग्री कैमरा देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। डायमेंशन की बात करें तो 4.6 मीटर की इसकी पूरी लेंथ है, जहाँ पे 2741 mm का आपको व्हील बेस देखने को मिलेगा। काफी अच्छा व्हील बेस यहाँ पे आपको ऑफर किया जाता है, जिसकी वजह से अंदर जो सेकंड रो है उसमें आपको बहुत बढ़िया स्पेस बन जाता है दोस्तों। टायर्स की बात करें तो आपको फ्रंट में two thirty five sixty five R seventeen inches के ट्यूबलेस रेडियल टायर्स ऑफर किए जाते हैं। सिल्वर कलर में आपको यहाँ पे अलॉयज देखने को मिलेंगे, जो कि पुराने वाले harrier से एकदम मैच करते हैं। देखने में तो ये भी बहुत बढ़िया लगते हैं। 5 नट वाले अलॉयज ऑफर किए जाते हैं, लेकिन जो हायर वेरिएंट्स में अलॉयज ऑफर किए जाते हैं ना, वो देख लीजिए, वो है आपके हायर वेरिएंट्स के अलॉय। अब ये जो कि बेस मॉडल है, सेकंड बेस मॉडल है, तो इसलिए मैं आपको पुराने वाले अलॉयज देखने को मिलते हैं, लेकिन ये भी कोई इतने खराब नहीं लगते हैं दोस्तों। बाकी ब्रेक्स वगैरह की बात करी जाए तो आप देख लीजिए रियर में आपको यहाँ पे ड्रम ब्रेक्स ऑफर किए जाते हैं, वहीं पे फ्रंट में आपको वेंटिलेटेड डिस्क देखने को मिलती है गाइस। ORVMs देख लीजिए, आपको यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ORVMs देखने को मिलते हैं, उसी के ऊपर एलईडी टर्न इंडिकेटर्स ऑफर किए जाते हैं और ये ORVMs आपके इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल हैं और ऑटो फोल्डेबल भी हैं गाइस। विंडो लाइन पे कोई भी क्रोम देखने को नहीं मिलता है, रूफ रेल्स ऑफर करी जाती है, साथ ही साथ पैनोरामिक सनरूफ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है गाइस। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे कंप्लीट साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है दोस्तों। रियर प्रोफाइल की बात करें तो ये देख लीजिए, कुछ इस तरह की रियर प्रोफाइल ऑफर करी जाती है, काफी अट्रैक्टिव है। इधर आपको फ्यूल लिड देखने को मिलता है। टैंक कैपेसिटी आपको यहाँ पे 50 लीटर की ऑफर करी जाती है दोस्तों। चलिए बात कर लेते हैं इसके टेल लाइट सेटअप की। तो कनेक्टिंग टेल लाइट सेटअप आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, एलईडी में आपको ऑफर किया जाता है। और साइड से देखेंगे तो ये देख लीजिए, काफी स्मोकी इफेक्ट देने की कोशिश करी गई है।
बहुत खूबसूरत लगता है। और कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं गाइस। लुक्स के मामले में कहीं पे भी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया है। रियर में आपको टाटा का लोगो देखने को मिलता है, रिवर्स पार्किंग कैमरा, harrier की बैजिंग और यहाँ पे देख लीजिए वाइपर तो है, डिफॉगर लाइंस आपको नहीं देखने को मिलती है। High stop mount lamp, washer fluid की पोजीशन और स्पॉयलर्स आपको ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। रियर स्किड प्लेट की अगर बात करी जाए तो आप देख लीजिए बॉडी कलर में नहीं है, सिल्वर कलर में आपको स्किड प्लेट देखने को मिलती है। अब ये देखिए पर्सनल चॉइस हो सकती है, लेकिन व्हाइट कलर पे ये सिल्वर कलर की स्किड प्लेट मुझे इतनी ज़्यादा नहीं जच रही है। स्पेयर टायर की अगर बात करी जाए तो स्पेयर टायर को आपको अंडर द बैली देखने को मिलता है। ये देख लीजिए स्टील व्हील्स में ऑफर किया जाता है। और बाकी सस्पेंशन और चेसी वगैरह देख लीजिए नीचे से कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलती है गाइस। तो रियर प्रोफाइल से दोस्तों आपको इतना ही कुछ यहाँ पे देखने को मिलता है। चलिए एक बार ना इसका बूट स्पेस की बात करते हैं। तो आपको यहाँ पे चलिए बेस मॉडल है तो इसमें रिक्वेस्ट सेंसर तो ऑफर किया जाता है, बहुत बढ़िया बात है। यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल्स देखने को मिलेगा। हायर मॉडल में आपका ये वन टच में ओपन और क्लोज हो जाता है। बाकी ये देख लीजिए यहाँ पे आपको पार्सल ट्रे तो नहीं ऑफर करी जाती है, लेकिन बूट स्पेस के मामले में 445 लीटर का बूट स्पेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इतना बड़ा बूट स्पेस है कि आप आराम से बहुत सारा सामान लेके इसको ट्रैवल कर सकते हैं दोस्तों। बाकी इधर देखेंगे तो आपको यहाँ पे सब वूफर की केवल जाली जाली ऑफर करी जाती है, उसमें आपको सब वूफर्स नहीं मिलते हैं। लाइट वगैरह आपको केबिन में कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन अच्छी बात यह है कि मैनेजमेंट काफ़ी अच्छे से सब कुछ किया गया है। स्पेयर टायर ऑब्वियसली आपको नीचे देखने को मिलता है। तो ये रहा आपका कंप्लीट बूट, कुछ इस तरह से ऑफर किया जाता है। चलिए इसको बंद कर लेते हैं। ड्राइवर साइड डोर की बात करें तो आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिलता है। बॉडी कलर में आपको डोर हैंडल्स ऑफर किए जाते हैं। डोर पैनल देख लीजिए, कंप्लीट ब्लैक कलर में आपको ये पैनल देखने को मिलता है। ये वाला पोर्शन आपको फैब्रिक में देखने को मिलता है जो कि सॉफ्ट टच है। पावर विंडो के कंट्रोल्स, डोर ओपनर, ये आपका सिल्वर सैटिन में पूरा हैंडल देखने को मिलता है। Bottle holder, umbrella holder, light की प्लेसमेंट, स्पीकर की प्लेसमेंट और ये आपके ORVM के कंट्रोल्स। सीट्स की बात करें तो आपको यहाँ पे मैनुअली ही एडजस्ट करनी पड़ेंगी। बाकी ये रहने वाला है आपका मैनुअल वेरिएंट। फैब्रिक अपहोल्स्ट्री में आपको यहाँ पे सीट्स देखने को मिलती हैं, लेकिन सॉफ्टनेस बहुत बढ़िया है। ये देख लीजिए कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलती है और इस तरह से आपको कंप्लीट डैशबोर्ड देखने को मिलता है, बहुत प्रीमियम लगता है। चलिए अंदर चल के ही बात करते हैं कि यहाँ क्या क्या ऑफर किया जाता है। तो ये देख लीजिए कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे काफ़ी प्रीमियम सा डैशबोर्ड देखने को मिलता है। ज़्यादातर ब्लैक है, थोड़ा थोड़ा आपको यहाँ पे सिल्वर का टच भी देखने को मिलता है दोस्तों। फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग है और यहाँ पे थोड़ा सिल्वर सैटिन का टच दिया गया है, ऊपर लेदर रैपिंग है। टाटा का लोगो डिस्प्ले में देखने को मिलता है। इधर आपको क्रूज कंट्रोल और MID access के कंट्रोल देखने को मिलते हैं दोस्तों। डिजिटल MID आपको यहाँ पे ऑफर करी जाती है, वो भी बताते हैं। बाकी लेफ्ट साइड में देख लीजिए, यहाँ पे आपको इंफोटेनमेंट स्क्रीन से रिलेटेड सारे control, Bluetooth, audio, plus minus, voice function सब कुछ मिलता है।
स्टीयरिंग कॉलम आपको यहाँ पे टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों सपोर्ट के साथ ऑफर किया जाता है दोस्तों। राइट साइड में ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स देखने को मिलते हैं, लेफ्ट साइड में automatic rain sensing wiper offer किए जाते हैं गाइस। एमआईडी देख लीजिए, आपको यहाँ पे 10.23 इंचेस की फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। सब कुछ यहाँ पे आपको ऑफर किया जाता है, टीपीएम वगैरह सब कुछ देखने को मिलता है। और जब इसको आप ऑन करोगे तो कुछ इस तरह से आपको एनिमेशन या वेलकम स्क्रीन देखने को मिलती है, जो कि बहुत बढ़िया लगती है। ये देख लीजिए। बाकी यहाँ पे काफ़ी सारा ना आपको हार्ड प्लास्टिक देखने को मिलता है, लेकिन इतना भी बुरा नहीं लगता है। इधर आप देख लीजिए, यहाँ पे आपको 10.25 इंचेस की इंफोटेनमेंट स्क्रीन देखने को मिलती है, जो एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले सपोर्ट करती है दोस्तों। टच रिस्पॉन्स काफ़ी बढ़िया है, लेकिन 360 डिग्री कैमरा आपको यहाँ नहीं मिलता है। ये देख लीजिए, कुछ इस तरह का आपको ये डैशबोर्ड देखने को मिलता है। हार्ड प्लास्टिक है लेकिन सॉफ्ट टच में है। ये पूरा आपको पियानो ब्लैक में देखने को मिलता है और यहाँ पे आना आपको टच पैनल देखने को मिलता है दोस्तों। ऑटोमेटिक एसी आपको यहाँ पे ऑफर किया जाता है और उसके टॉगल स्विचेस देख सकते हैं। नीचे आपको 45 वोल्ट का एक टाइप सी पोर्ट, एक यूएसबी पोर्ट देखने को मिलता है। वायरलेस चार्जर तो आपको नहीं मिलता है। थोड़ा सा स्पेस देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको तीन ड्राइविंग मोड्स ऑफर किए जाते हैं दोस्तों, जैसे कि रफ रोड, वेट मोड, कुछ इस तरह से देखने को मिलते हैं। इको सिटी और स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलता है दोस्तों। ये देख लीजिए आपका six speed manual gear box और बहुत ज़्यादा प्रीमियम तो नहीं बोल सकते लेकिन ठीक ठाक है। ये रहा आपका hand brake, manual hand brake मिलते हैं और कुछ एकदम कॉकपिट टाइप वाला आपको सिस्टम देखने को मिलता है दोस्तों। दो कप होल्डर्स ऑफर किए जाते हैं, कुछ इस तरह की आपको चाबी पुरानी वाली देखने को मिलती है। आर्मरेस्ट आपका सॉफ्ट टच में है, फैब्रिक में है और इतना स्पेस देखने को मिलता है जहाँ पे आपको एक 12 वोल्ट का सॉकेट, एक यूएसबी पोर्ट, एक टाइप सी पोर्ट ऑफर किया जाता है दोस्तों। कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे सीट्स देखने को मिलेंगी। हालांकि फैब्रिक अपहोल्स्ट्री में है लेकिन कंफर्ट में आपको यहाँ पे कोई भी कमी ऑफर नहीं करी जाती है। ये देख लीजिए ग्लव बॉक्स आपको यहाँ पे सॉफ्ट ओपन ग्लव बॉक्स देखने को मिलता है दोस्तों। लेकिन I R V AIIMS आपको यहाँ पे मैनुअल ही देखने को मिलते हैं और मैनुअल ही ऑपरेट करने पड़ेंगे। ड्राइवर साइड में आपको वेंटी मिरर तो नहीं मिलेगा, लेकिन वाइजर बहुत थिक है। को पैसेंजर साइड में भी आपको वेंटी मिरर नहीं मिलता है। लाइट्स आपको यहाँ पे व्हाइट लाइट देखने को मिलती हैं एलईडी में। साथ ही साथ अब इस वेरिएंट में प्योर प्लस एस वेरिएंट में आपको पैनारोमिक सनरूफ ऑफर करी जाती है और बहुत ही ह्यूज पैनारोमिक सनरूफ आपको देखने को मिलती है और बहुत आराम से आप और आपके बच्चे इसके मजे ले सकते हैं दोस्तों। चलिए इसको बंद कर देते हैं। तो ये रहा आपका कंप्लीट फ्रंट का डैशबोर्ड। तो यहाँ पे आपको चार स्पीकर और दो ट्वीटर देखने को मिलते हैं, साथ ही साथ छह एयरबैग्स भी ऑफर किए जाते हैं। मतलब सेफ्टी और कंफर्ट में आपको कहीं से भी एक रुपए की भी कटौती यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है दोस्तों। चलिए अब चलते हैं सेकंड रो में, वहां की सीटिंग कंफर्ट की बात करते हैं। तो ये रहा आपका सेकंड रो का door panel, same door panel है, ये भी आपको सब कुछ हार्ड देखने को मिलता है। ट्वीटर आपको यहाँ नहीं मिलता है, केवल खांचा है, स्पीकर की placement, bottle holder, mobile holder और यहाँ पे देख लीजिए पावर विंडो के कंट्रोल्स और ये पूरा सॉफ्ट टच में आपको देखने को मिलता है दोस्तों। इंटीरियर्स की बात करें तो कुछ इस तरह से आपको सेकंड रो देखने को मिलती है। फाइव सीटर वेरिएंट है और बहुत प्यारा इंटीरियर आपको ऑफर किया जाता है। चलिए एक बार गाड़ी के अंदर बैठते हैं और अंदर बैठते ही सबसे पहले आपका जो नज़र जाएगी आपको ये डैशबोर्ड पे जाएगी। बहुत प्रीमियम डैशबोर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलता है।
नी रूम की बात करें तो सफिशिएंट नी रूम आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। थाई सपोर्ट में कोई भी कमी नहीं है, leg room, knee room, thigh support बेहतरीन है। कोई भी रियर में एसी के वेंट्स आपको बीच में देखने को नहीं मिलेंगे। नीचे एक टाइप सी और यूएसबी पोर्ट चार्जिंग के लिए दिया गया है। एसी के वेंट्स आपको यहाँ पे पिलर पे अब शिफ्ट कर दिए गए हैं क्योंकि ऊपर पैनोरामिक सनरूफ आपको मिल जाती है। ग्रैब हैंडल साथ ही साथ आपको व्हाइट एलईडी देखने को मिलती है। ग्रैब हैंडल्स आपको यहाँ पे फिक्स ऑफर किए जाते हैं। सीट्स की बात करें तो आपको यहाँ पे 60-40 स्प्लिट में सीट्स देखने को मिलती हैं और बहुत बढ़िया कंफर्ट है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट केवल दो ही ऑफर किए जाते हैं। बीच में ना तो कप होल्डर ना आर्मरेस्ट है, लेकिन यहाँ पे आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट आपको देखने को मिलते हैं और तीनों पैसेंजर्स के लिए सीट बेल्ट भी देखने को मिलती है दोस्तों। पीछे आपको कोई भी पार्सल ट्रे वगैरह नहीं ऑफर करी जाती है, लेकिन बूट स्पेस काफ़ी अच्छा बन जाता है। तो कुछ इस तरह का आपको कंप्लीट इंटीरियर देखने को मिलेगा। ये इंटीरियर मुझे तो काफ़ी पसंद आया, आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों इस कार में आपको दो लीटर वाला क्रायोटेक टर्बो डीजल इंजन देखने को मिलता है, जो आपका B S six phase two norms के साथ आता है। 167 bhp की पावर और 350 न्यूटन मीटर का ये टॉर्क निकाल के देता है और काफ़ी रिफाइंड इंजन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। 195 की टॉप स्पीड आपको ऑफर करी जाती है। बाकी डैम्पिंग वगैरह देख लीजिए, काफ़ी बढ़िया से ना आपको डैम्पिंग भी प्रोवाइड करी जाती है दोस्तों। माइलेज की बात करें तो ये लगभग लगभग 16-17 के बीच का माइलेज कंपनी क्लेम करती है। बाकी लेआउट देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है गाइस। तो दोस्तों ये थी आपकी Tata Harrier pure plus S sunroof वाला वेरिएंट। इस कार में आपको लगभग लगभग सारे वो फीचर्स मिल जाते हैं जो आपको एक कार से चाहिए। इस कार से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।